हेलो दोस्तों, मैं ऋतिक चौधरी स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल डीएम हिंदी पे। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम जानेंगे Google search console account कैसे क्रिएट करते हैं, किस प्रकार से Google search console account को सेटअप करते हैं, वेरीफाई कराते हैं और किस प्रकार से Google search console account को यूज करते हैं। सारी चीज़ों को हम इस पर्टिकुलर वीडियो में इन डिटेल में कवर करेंगे, तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखें। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप complete advance digital marketing, blogging, SEO free of cost सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बिल को जरूर ऑन कर ले, क्योंकि इस चैनल के जरिए आपको complete digital marketing, blogging, SEO के साथ साथ और भी कई सारे डिजिटल मार्केटिंग के module free of cost step by सीखने को मिल जाता है। और साथ में आपको एक WhatsApp Group भी प्रोवाइड किया जाता है, जहाँ से आप अपने डाउट को प्रॉपरली क्लियर कर सकते हो और प्रॉपर तरीके से complete advance digital marketing free of cost सीख सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बिल को जरूर ऑन कर ले और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको WhatsApp Group का लिंक मिल जाएगा, आप चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए अब हम देखते हैं Google search console account को कैसे क्रिएट करते हैं और किस प्रकार से सेटअप करते हैं। इसके लिए सिंपली मैं आपको गूगल पे लेकर के चलता हूँ। यहाँ पे आने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे सर्च करना है Google Search Console. जैसे आप यहाँ पे Google Search Console सर्च करते हैं, उसके बाद आपको पहली साइट यहाँ पे दिख जाएगी search dot google dot com. इस पे आपको क्लिक करना है। जो आप यहाँ पे देख पा रहे हो Google Search Console, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। उसका सिंपली यहाँ पे आपको स्टार्ट नाउ दिख रहा होगा, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप स्टार्ट नाउ पे क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का डैशबोर्ड ओपन होकर के आएगा। यहाँ पे आपको दो तरीके से वेबसाइट को सेटअप करने का ऑप्शन मिल जाता है, पहला तो डोमेन के थ्रू और दूसरा यूआरएल के थ्रू। अगर मैं दोनों में डिफरेंस की बात करूँ तो आपने देखा होगा कि बहुत सारे वेबसाइट में एचटीटीपी होता है, बहुत सारे वेबसाइट में जिसमें एसएसएल एक्टिवेट होता है उसमें एचटीटीपीएस होता है। तो दोस्तों अगर आप एचटीटीपीएस से करते हो तो ये एचटीटीपी वर्जन जो आपकी वेबसाइट है उसका डाटा कलेक्ट नहीं कर पाएगा, और अगर आप एचटीटीपीएस से करते हो तो एचटीटीपी वर्जन वाला डाटा कलेक्ट नहीं कर पाएगा। लेकिन अगर आप यहाँ पे डोमेन से करते हो तो चाहे वो एचटीटीपी में ओपन हो या फिर एचटीटीपीएस के साथ, यहाँ पे दोनों तरीके के डाटा को ये कलेक्ट करेगा। लेकिन अगर आपने एसएसएल एक्टिवेट करा रखा है तो सिंपली आप यहाँ पे अपने वेबसाइट के यूआरएल को कॉपी पेस्ट कर दें, उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। लेकिन अगर आपने एसएसएल एक्टिवेट नहीं करा रखा तो आप यहाँ पे एचटीटीपी से ओपन कर सकते हैं, एचटीटीपी वाले यूआरएल को आप यहाँ पे आकर के पेस्ट कर सकते हैं, या फिर सिंपली आप अपने डोमेन को यहाँ पे आकर के टाइप कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि मैंने एक न्यू साइट स्टार्ट करा है आपको बताने के लिए कि किस प्रकार से अकाउंट को सेटअप करते हैं, जो कि मैंने आपको गूगल एनालिटिक्स वाले वीडियो में मैंने आपको बताया था। तो सिंपली मैं यहाँ से अपने वेबसाइट को ओपन कर लेता हूँ और यहाँ से मैं अपने यूआरएल को कॉपी कर लेता हूँ। जैसे मैंने यहाँ से यूआरएल को कॉपी करा, उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने एसएसएल एक्टिवेट कर रखा है। तो सिंपली यहाँ से आकर के मैं इसे पेस्ट कर दूंगा। या फिर अगर आप डोमेन से करना चाहते हो तो सिंपली आपको यहाँ से क्या करना है, ये जो आप एच टी टी पी एस देख रहे हो इसे आपको यहाँ से क्या करना है, हटा देना है। यहाँ से आप जैसे ही हटा दोगे इसे, उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये मेरा डोमेन आ चुका है नो फ्रॉड डॉट इन। तो सिंपली आपको यहाँ पे आकर के पेस्ट कर देना है, लेकिन मैं इसे कंप्लीटली यूआरएल से करूँगा तो सिंपली मैं यहाँ पे अपने यूआरएल को पेस्ट कर देता हूँ। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे मैंने कंटिन्यू पे क्लिक करा, आप यहाँ पे देख सकते हो वेरिफिकेशन चेक किया जा रहा है। उसके बाद कुछ ही सेकंड के अंदर यहाँ पे आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो सिंपली यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आ रहा है एच टी एम एल फाइल। ये जो देख रहे हैं आप, ये बेसिकली एक एच टी एम एल फाइल है जिसे आपको वेरीफाई करना है। जब आप वेरीफाई कर लोगे इसे अपने website से तो ये डाटा को ईजिली फैच कर पाएगा। बेसिकली यहाँ पे आप देख सकते हो लिखा हुआ है वेरीफाई ऑनरशिप, मतलब कि आपको ऑनरशिप वेरीफाई करना है कि ये जो साइट है, क्योंकि यूआरएल तो कोई भी कॉपी करके डाल सकता है, किसी website का कॉपी करके यूआरएल यहाँ पे डाल सकता है, इसलिए यहाँ पे वेरीफाई किया जाता है ऑनरशिप की क्या एक्चुअल में ये आपकी साइट है या नहीं है। तो इसके लिए सिंपली आपको वेरीफाई करने के लिए बहुत सारे मेथड मिल जाते हैं। यहाँ पे सिंपली आप देख सकते हो एच टी एम एल फाइल, एक तो ये मेथड है यहाँ पे आपको एच टी एम एल फाइल इस पर क्लिक करके आपको डाउनलोड कर लेना है। आप यहाँ पे देख सकते हो जैसे मैंने इस पर क्लिक करा तो ये फाइल यहाँ से डाउनलोड हो जाएगी। और वेरीफाई करने के लिए आपको सिंपली इस फाइल को जाकर के आपको इस website के रूट में जाकर के सबमिट कर देना है, अपलोड कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एच टी एम एल टैग आप देख सकते हो। एच टी एम एल टैग में जैसा कि मैंने आपको बताया, सिंपली आपको यहाँ से कोड को कॉपी करना है और सिंपली यहाँ से उसे मैं बता देता हूँ किस प्रकार से इसे वेरिफिकेशन करना होता है। तो सिंपली यहाँ पे आप देख सकते हो कि लिखा हुआ है copy the meta tag below, मतलब कि ये जो मेटा टैग है इसे मुझे कॉपी करना है और इसे पेस्ट करना है अपने साइट के होम पेज में। और कहाँ पे पेस्ट करना है तो हेड सेक्शन में। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सेकंड ऑप्शन है जो बहुत ज़्यादा ही आसान है। अगर आपने गूगल एनालिटिक्स अकाउंट और Google search console account एक ही ईमेल आईडी से बनाना चाहते हैं तो सिंपली अगर आपने गूगल एनालिटिक्स अकाउंट ऑलरेडी बना रखा है तो सिंपली आपको यहाँ पे क्या करना है, वेरीफाई पे क्लिक करना है। अगर आपका दोनों ईमेल सेम है, आपने जिस ईमेल से गूगल एनालिटिक्स अकाउंट बनाया है और अगर उसी ईमेल से आप Google search console account बना रहे हैं अभी, तो सिंपली आपको यहाँ पे वेरीफाई पे क्लिक करना है। और अगर आपकी ईमेल आईडी सेम है गूगल एनालिटिक्स की और Search Console की, तो यहाँ पे ये वेरीफाई हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे ये तीनों बहुत ही ज़्यादा आसान मेथड है, लेकिन सिंपली मैं आपको ये दोनों तो बहुत ज़्यादा ही आसान मेथड है, मैंने आपको बता दिया कि किस तरीके से H T M L tag copy करके आपको अपने website के हेड सेक्शन में पेस्ट करना है, गूगल एनालिटिक्स अकाउंट किस प्रकार से ईमेल आईडी के द्वारा आप वेरीफाई करा सकते हैं अगर दोनों का ईमेल आईडी सेम है तो। लेकिन मैं आपको इस तरीके से बता देता हूँ एच टी एम एल फाइल किस तरीके से पब्लिश करते हैं, क्योंकि अगर आपकी साइट कोडिंग पे तो सिंपली आपको यहाँ से कॉपी करके आप वहाँ पे जाकर के पेस्ट कर सकते हैं हेड सेक्शन में, या फिर अगर आपने गूगल एनालिटिक्स अकाउंट सेटअप कर रखा है तभी आप यहाँ पे जाकर के Google Search Console को वेरीफाई करा सकते हैं इस मेथड से। लेकिन मैं आपको इस मेथड से बता देता हूँ जिसके जरिए कि आप इजिली होस्टिंग पैनल के थ्रू आप यहाँ पे आकर के वेरीफाई करा सकते हैं। और फिर चाहे आपकी किसी भी चीज़ की साइट हो या फिर वर्डप्रेस पे बनी हो, ब्लॉगर पे बनी हो या फिर किसी भी चीज़ पे बनी हो, अगर आप होस्टिंग यूज करते हैं, अगर आप फ्री प्लेटफॉर्म जैसे कि ब्लॉगर पे आप ब्लॉग स्पॉट के द्वारा नहीं चला रहे हैं, आप किसी भी तरीके का होस्टिंग यूज करते हैं किसी भी कंपनी का, तो सिंपली आप आसानी से वेरीफाई करा सकते हैं। इसलिए मैं आपको इस एच टी एम एल फाइल को अपने website के रूट फोल्डर में सबमिट करके यहाँ पे आपको दिखा दे रहा हूँ। तो सिंपली आपको उसके लिए क्या करना है, यहाँ से जैसा कि मैंने आपको बताया इस फाइल को आपको डाउनलोड कर लेना। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने फाइल को ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है। तो अब मैं सिंपली अपने होस्टिंग अकाउंट पे चलता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो मैं होस्टिंग अकाउंट पे अपने आ चुका हूँ। और फिर आप किसी भी कंपनी का होस्टिंग यूज करते हैं, सिंपली आपको फाइल मैनेजर का ऑप्शन मिल जाएगा। मैं नीचे स्क्रॉल करता हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये फाइल मैनेजर का मुझे ऑप्शन मिल रहा है। तो सिंपली मैं यहाँ से इसे ओपन कर लूँगा। जैसे मैं ओपन करता हूँ यहाँ पे मुझे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो पब्लिक एचटीएमएल का फोल्डर मुझे देखने को मिल रहा है। तो सिंपली मैं यहाँ पे डबल क्लिक करूँगा और डबल क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बहुत सारे फाइल इसके अंदर है। तो यहाँ पे सिंपली जो मैंने अभी फाइल डाउनलोड करा था उसे मैं यहाँ पे अपलोड कर दूँ। तो अपलोड करने के लिए सिंपली आप यहाँ पे देख सकते हैं अपलोड फाइल्स का ऑप्शन मिल रहा है। मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा। जैसे मैं यहाँ पे अपलोड फाइल्स पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे सिलेक्ट फाइल का ऑप्शन आ रहा है। सिंपली मैं इस पर क्लिक करूँगा। उसका जैसे मैंने सिलेक्ट फाइल पे क्लिक करा, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरा फाइल मैनेजर ओपन हो चुका है। और उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं जो डॉक्यूमेंट मैंने डाउनलोड करा हुआ था यहाँ पे आ रहा है, यहाँ पे आ रहा है एचटीएमएल डॉक्यूमेंट। तो सिंपली मैं यहाँ से इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ और ओपन पे क्लिक करूंगा। उसके बाद सिंपली मैं यहाँ से अपलोड पे क्लिक कर दूंगा। जैसे मैं अपलोड पे क्लिक करता हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये फाइल मेरा अपलोड हो रहा है और यहाँ पे ये अपलोड हो चुका है। तो उसके बाद सिंपली यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, मैंने अपने पब्लिक एचटीएमएल में इस फाइल को अपलोड कर दिया है। अब ये फाइल जब प्रॉपरली अपलोड हो चुका है तो मैं यहाँ से एक बार इसे रिफ्रेश कर देता हूँ और रिफ्रेश करने के बाद सिंपली मैं अपने फिर से Google search console account पे जाऊँगा। Google search console account पे आने के बाद मैं यहाँ से सिंपली वेरीफाई पे क्लिक करूँगा। जैसे मैंने यहाँ पे वेरीफाई पे क्लिक करा, आप यहाँ पे देख सकते हैं verification चेक किया जा रहा है और यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑनरशिप वेरीफाइड हो चुका है। तो दोस्तों आपको समझ आ चुका होगा किस प्रकार से Google search console account verification कराया जाता है। मैंने आपको सारे तरीकों के बारे में बताया कि कौन-कौन से तरीके होते हैं Google search console account को वेरीफाई कराने का। उसमें से मैंने इस तरीके से आपको वेरीफाई करा के दिखा दिया, जिससे कि आपकी किसी भी तरह की साइट हो, आप सिंपली अपने होस्टिंग पैनल से अपने Google search console account को, अपने website को वेरीफाई करा सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों मेरा ऑनरशिप वेरीफाइड हो चुका है। उसका सिंपली मैं यहाँ से गो टू प्रॉपर्टी पे क्लिक करूँगा। जैसे मैं यहाँ पे गो टू प्रॉपर्टी पे क्लिक करूंगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरा search console account completely setup हो चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टार्ट का ऑप्शन आ रहा है, मैं स्टार्ट पे क्लिक करूंगा, उसका जो भी आ रहा है यहाँ पे मैं कट कर दूंगा। उसका सिंपली आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों मेरे पास Google search console account का कम्प्लीटली डैशबोर्ड सामने आ चुका है। यहाँ पे आपको सिंपली समझना है कि कौन से फीचर्स को किस प्रकार से हम यूज करते हैं। तो जस्ट आपके सामने मैंने Google search console account को सेटअप करा है, इसलिए यहाँ पे कोई भी डाटा वगैरह अभी नहीं आ रहा है। इसलिए मैं आपको डाटा के थ्रू तो नहीं बता सकता, लेकिन मैं आपको इन सारे फंक्शंस को जरूर एलोबरेट करके भी बताऊंगा कि Google search console account किस तरीके से काम करता है, Google search console account को किस प्रकार से हम यूज करते हैं। तो दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हो कि आपके सामने कुछ इस प्रकार का जब कम्प्लीटली verification हो जाएगा, कम्प्लीटली सेटअप हो जाएगा आपकी साइट Google search console पे, तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा, कुछ इस प्रकार का डैशबोर्ड आपको Google search console account का देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ओवरव्यू आ रहा है, तो यहाँ पे जो भी परफॉर्मेंस वगैरह होगा, जो भी कवरेज वगैरह होगा, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। अगर आपकी website में कोई इशू होगा तो यहाँ पे आप नोटिफिकेशन देख सकते हैं। यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन में देखने को मिल जाएगा कि आपकी website में क्या इशू चल रहा है, क्या एरर है, तो आप सिंपली यहाँ से उसे फिक्स कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों जब आप परफॉर्मेंस पे क्लिक करेंगे तो जो भी आपके website में परफॉर्मेंस चल रहा होगा, जो भी इंप्रेशंस पड़ रहा होगा, उनमें से कितने क्लिक्स आ रहे हैं, सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो पेज आपका रैंक कर रहा है या फिर कहीं भी आ रहा है, वो किस कीवर्ड को सर्च करने से आ रहा है, कौन सा पेज आ रहा है, किस कंट्री से आ रहा है, कौन सा डिवाइस यूज करता है, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों यूआरएल इंस्पेक्शन में जाना है। आपने सुना होगा इंडेक्सिंग कराते हैं, हम मैनुअली इंडेक्सिंग कराते हैं। तो सिंपली यहाँ से आपको क्या करना होता है कि जो भी आपके website का यूआरएल है सिंपली आपको यहाँ पे पेस्ट करना होता है। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल के द्वारा बता देता हूँ। मैंने यहाँ पे यूआरएल कॉपी करा और यहाँ पे आने के बाद मैं यहाँ पे आकर के पेस्ट कर दूंगा और जब मैं एंटर पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे आप देख सकते हो गूगल इंडेक्सिंग के लिए रिट्राइविंग किया जा रहा है। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यूआरएल गूगल पे नहीं है, तो यहाँ पे आप आकर के रिक्वेस्ट इंडेक्सिंग कर सकते हैं। और जब आप यहाँ पे आकर के रिक्वेस्ट इंडेक्सिंग करेंगे तो ये बेसिकली इंडेक्स के लिए रिक्वेस्टेड हो जाएगा। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से हम यहाँ पे आकर के मैनुअली इंडेक्स कराते हैं। उसके बाद सिंपली आप यहाँ पे देख सकते हैं कवरेज का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पे आने के बाद आपके साइट में जो भी एरर्स वगैरह होगा वो भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आकर के आप उन सारी चीज़ों को देख सकते हैं। अगर आपकी website में कोई एरर्स वगैरह चल रहा होगा तो यहाँ पे देखने को मिल जाएगा कि इस पेज में चल रहा है, सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप साइट मैप देख सकते हैं। मैंने आपको साइट मैप वाले वीडियो में बताया था कि किस प्रकार से साइट मैप सबमिट करते हैं। तो यहाँ पे आकर के आप अपने website का साइट मैप सबमिट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आप अपने website के किसी भी पेज को अगर रिमूव करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। यहाँ पे आप पेज एक्सपीरियंस देख सकते हैं, आपके website का किस प्रकार का पेज एक्सपीरियंस चल रहा है, क्या कोई इशू तो नहीं चल रहा है, तो यहाँ पे आपको सारी चीज़ें देखने को मिलेगी। उसके बाद यहाँ पे कोर वेब वाइटल्स देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको सारी चीज़ें इस प्रकार से आपको देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको, कुछ इस प्रकार का डैशबोर्ड आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पे आपको सारी चीज़ें देखने को मिल जाएगी। आप यहाँ पे आकर के सिंपली यूज कर सकते हैं। इसे यहाँ पे आपको लिंक का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आपके website में जितने भी बैकलिंक्स वगैरह होंगे यहाँ पे आपको अब देखने को मिल जाएगा कि कौन से पेज पे कितने बैकलिंक्स हैं, कौन कौन सी साइट आपको टारगेट कर रही है, लिंक दे रही है। तो यहाँ पे आपको सारी चीज़ें देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पे आप कंप्लीटली इस प्रकार से देख सकते हैं, आप आपकी website कंप्लीटली सेटअप हो चुकी है, Google search console account से कंप्लीटली वेरीफाइड हो चुका है और यहाँ से आप प्रॉपर तरीके से Google search console account का यूज कर सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं Google Search Console का एक जो न्यू फीचर आया है Search Console इनसाइट, यहाँ पे आप देख सकते हैं कौन सा पेज आपका सबसे बेहतर परफॉर्म कर रहा है। इन सारी चीज़ों की यहाँ पे आपको ओवरव्यू देखने को भी मिल जाएगा, सारी चीज़ों की जानकारी आपको यहाँ से मिल जाएगी। तो आपको समझ आ चुका होगा किस प्रकार से हम Google search console account setup करते हैं, किस प्रकार से हम वेरीफाई कराते हैं, किस प्रकार से कम्प्लीटली एक प्रॉपर तरीके से Google search console account को क्रिएट किया जाता है। और जब इस साइट में कुछ डाटा वगैरह आ जाएगा या तो मैं अपने दूसरे साइट से आपको कम्प्लीटली किस प्रकार से Google search console account को यूज करते हैं मैं आपको वो एक, एक पर्टिकुलर वीडियो बना करके बता दूंगा। अगर आपको किसी भी तरीके का डाउट है तो कमेंट बॉक्स के जरिए जरूर पूछे या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको WhatsApp Group का लिंक मिल जाएगा, आप चाहें तो ज्वाइन करके पूछ सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो Like जरूर करें और कमेंट कर हमें जरूर बताएं। और complete advance digital marketing, blogging, SEO और किसी भी तरीके का डाउट क्वेरी प्रॉपर तरीके से सॉल्व करने के लिए चैनल को Subscribe कर नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लें और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको WhatsApp Group का लिंक मिल जाएगा, आप चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।